रामनगर ब्लाक अंतरगत ग्राम देवरी में अध्भुत नजारा देखने को मिल रहा है जहां एक नीम के पेड़ से सफेट कलर का तरल पदार्थ दूध जैसा पेड़ से निकर रहा है जिसे लोग देविक चमतकार मान प्रसाद के रूप में ग्रहन कर रही हैं जब प्रसाद ग्रहन करने वालों से जानकारी ली गई तो उन्होंने बताया कि इसका टेस्ट खटता है नीम का पेड़ आस्था का केंद्र बन चुका है आसपास से काफी तादात में लोग आ रहे हैं और दर्शन कर पूजा पाठ कर रहे हैं जब लोगों से हमने बात की तो उनके द्वारा यह बताया गया कि यदि कोई इस पेड़ को छू देता है तो जो सफेट तरल्पदार्थ बह रहा है उसकी धार कुछ समय के लिए बंध हो जाती है और कुछ समय बाद उन्हा उसी तरह चालू हो जाती है